समय बड़ा बलवान है भैया, अच्छा समय भी आता है और बुरा समय भी आता है, वो बात अलग है। अच्छा समय ज्यादा आता है ईश्वर की कृपा से, और बुरा समय कब आता है कब चला जाता है पता नहीं लगता है, लेकिन आता जरूर है। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रबहु सुदशरथ अजिर बिहारी।
Ram Siya Ram Siya Ram जय जय राम, Ram Siya Ram Siya Ram जय जय राम।
ओ मंगल भवन, जब जब याद करते हैं तो हर कार्य हमारे जीवन से जुड़ा हुआ मंगल ही मंगल होता है। अगर त्रिलोकीनाथ परम पिता परमेश्वर की विशेष कृपा होती है, और हिसार के भक्तों पे तो विशेष कृपा रहती है। हमेशा जीवन का सार जो पता लगता है तो एक बार हिसार में आके ही पता लगता है वो। Ram Siya Ram
सिया राम जय जय राम,
Ram Siya Ram.
सिया राम जय जय राम।
हरियाणा वाले भी बहुत अच्छा बोलते हैं, है ना? ये एक ऐसी लहर है, लेकिन एक सोच देखो, लोगों ने ऐसी मानसिकता पाल रखी है, और कुछ को तो पक्का हो गया राम का नाम लेते हैं तो बस, लेकिन ऐसा नहीं है। ये कोई राम का नाम कोई ऐसा नहीं है कि एक सरकार उनका नाम ले सकती है, नहीं। अरे जब ये सरकारें थी भी नहीं, उसकी सरकार तब भी थी, अब भी है और हमेशा रहेगी। वो है अयोध्यापति श्री रामचंद्र महाराज की, जिसका नाम लेने से जन्म से लेके और अंत तक जब हम जाते भी हैं तब भी उसके नाम की जरूरत पड़ती है।
जय।
ये मानसिकता छोड़ो, राम हर किसी के हैं। सब मिलके बोलो Ram Siya Ram, Ram Siya Ram. ओ हरि अनंत हरि कथा अनंता, कहा ही सुनही बहु विधि सब संता। Ram
Siya Ram Siya Ram जय जय राम, Ram Siya Ram Siya Ram जय जय राम।
कौन कौन बुला रहा है? दोनों हाथ उठा के एक मिनट के लिए जय श्री राम।
जय श्री राम। राम राम रटते रहो, राम राम रटते रहो, राम राम रटते रहो, राम राम रटते रहो, जब तक घट में प्राण।
राम राम रटते रहो जब तक घट में प्राण।
राम राम रटते रहो जब तक घट में प्राण।
राम राम रटते रहो जब तक घट में प्राण।
कबहु तो दीन दयाल के भनक पड़ेगी कान।
सियापति राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम।
सियापति राम जय जय राम, अवधपति राम जय जय राम, सियापति राम
राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम।
इस मंदिर जैसा और नहीं पूरे संसार में,
पूरे संसार में, पूरे संसार में।
दो देव कलयुग में, दो देव ऐसे संकट को काटने के लिए मेहंदीपुर में बालाजी महाराज बैठे हुए हैं। हारे हुए को जिताने के लिए खाटू में बाबा दो देव ऐसे।
श्याम बैठे हैं।
लेकिन दस मिनट के लिए सबसे पहले मेहंदीपुर चलते हैं, क्योंकि ऐसा हम सबका मानना है जो युगों युगों से सुनते आए हैं, संकट कटे मिटे सब पीड़ा,
जो सुमरे हनुमत बलवीरा,
जय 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 हनुमान गोसाई।
कृपा करो गुरुदेव की नाई।
इस मंदिर जैसा और नहीं पूरे संसार में,
पूरे संसार में, पूरे संसार में।
हर अर्जी होती पूरी यहाँ पहली बार में।
यहाँ पहली बार में, यहाँ पहली बार में।
पड़ोसी को भी बोलो, देख तू आ नहीं रहा था, अब क्या बोलेगा? हर अर्जी होती पूरी यहाँ पहली बार में।
यहाँ पहली बार में, पहली बार में।
जिसके दरबार में जो आ जाता है, एक एक के ऊपर रखते ख्याल बालाजी,
रखते ख्याल बालाजी,
रखते ख्याल बालाजी।
रखते ख्याल बालाजी।
हर सेवादार का बस गया है जलवा दिल में,
तेरे दरबार का वाह क्या कहना, क्या कहना वाह क्या कहना।
क्या कहना बालाजी सरकार का
बस गया है जलवा दिल में तेरे दरबार का।
क्या कहना वाह क्या कहना, क्या कहना वाह क्या कहना, क्या कहना वाह क्या कहना। जो चलना चाहते हैं मेहंदीपुर, जो चलना चाहते हैं मेहंदीपुर, एक मिनट के लिए दोनों हाथ उठा के जय करो वीर बजरंगी।
हर हर महादेव।
बोल बालाजी महाराज की।
जय जय।
भैरव बाबा की।
क्या कहना वाह क्या कहना,
क्या कहना वाह क्या कहना,
क्या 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 कहना वाह क्या कहना,
क्या कहना वाह क्या कहना,
बालाजी सरकार का बस गया है जलवा दिल में
तेरे दरबार का।
जय हो।
क्या कहना वाह क्या कहना, क्या कहना वाह क्या कहना, बालाजी सरकार का बस गया जलवा दिल में तेरे दरबार का।
क्या कहना वाह क्या कहना। ये हिसार वाली तालियां बजाओ, हिसार में जो सुनते आए हैं अब तक, दोनों हाथ उठा के एक दो तीन ये जाओ।
बोल खाटू वाले की जय हो।
जय जय। बोलो बालाजी महाराज की। झुकते हैं रोज हजारों मेहंदीपुर धाम में,
साला सरदार में मेहंदीपुर धाम में, साला सरदार में मेहंदीपुर धाम में,
झुकते हैं रोज हजारों मेहंदीपुर धाम में,
साला सरदार में मेहंदीपुर धाम में, साला सरदार में मेहंदीपुर धाम में,
है अगम्य गोचर शक्ति सालासर धाम में।
मेहंदीपुर धाम में, साला सरदार में, मेहंदीपुर धाम में, साला सरदार में।
एक मिनट के लिए पूरे पंडाल से, एक मिनट के लिए मात्र एक हाथ उठाओ सभी, एक हाथ उठा के, और एक मिनट के लिए पूरे पंडाल से ये लाइन में लगे हुए हर तरफ से एक ही आवाज आनी चाहिए, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।
बोल बालाजी महाराज की।
बोलो भूतों के थानेदार की
प्रेतराज सरकार की।
जय। श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय
जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय
जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय
जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।
और कोई? और भी कोई? और तो सभी आनंद ले रहे हो ना, आनंद ले रहे हो ना? बोलो बोलो जी महाराज की। ओ लंका जलाने वाले, संजीवनी लाने वाले,
ओ लंका जलाने वाले, संजीवनी लाने वाले,
ओ आजा आजा हनुमान, आजा वीर हनुमान,
ओ आजा आजा हनुमान, आजा वीर हनुमान,
ओ आजा आजा हनुमान, आजा वीर हनुमान,
ओ आजा आजा हनुमान, आजा वीर हनुमान।
बालाजी महाराज वो देव है जिनके आशीर्वाद की जरूरत एक युग में नहीं, या वो ऐसा भी नहीं है कि कलयुग में ही है और युगों में नहीं, नहीं, चारों युग प्रताप तुम्हारा है प्रसिद्ध जगत उजियारा। त्रेता युग में अयोध्यापति श्री रामचंद्र जी महाराज पे जब संकट आया, समय बड़ा बलवान है भैया, अच्छा समय भी आता है और बुरा समय भी आता है, वो बात अलग है। अच्छा समय ज्यादा आता है ईश्वर की कृपा से, और बुरा समय कब आता है कब चला जाता है पता नहीं लगता है, लेकिन आता जरूर है। अयोध्यापति के ऊपर संकट।
आया, बजरंग बली हनुमान से कहा, सखा अब तुम ही मेरे भाई के प्राण वापस ला सकते हो। संकट दूर किया। और तो और महाभारत के युद्ध में श्री कृष्ण भगवान जानते थे कि हम अस्त्र शस्त्र नहीं उठा सकते हैं, इसीलिए उन्होंने अर्जुन से कहा, यदि तुम्हें महाभारत का युद्ध जीतना है तो बुलाओ पवन पुत्र हनुमान को अपने रथ पे विराजित करो।
तेरा राम जी करेंगे बेड़ा पार, उदासी मन काहे को करे। तेरा राम जी करेंगे बेड़ा पार, उदासी मन काहे को करे, काहे को करे, काहे को करे, काहे को करे।
ओ तेरा
राम जी करेंगे बेड़ा पार, उदासी मन काहे को करे। तेरा राम जी करेंगे बेड़ा पार, उदासी मन काहे को करे।
जिस जिसको बालाजी महाराज के आशीर्वाद की जरूरत है, ये एक वो नाम है जिसके नाम से भूत पिशाच निकट नहीं आवे।
महावीर जब नाम सुनावे,
जय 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 हनुमान गोसाई।
कृपा करो गुरुदेव की नाई।
ओ लंका जलाने वाले, संजीवनी लाने वाले।
ओ लंका जलाने वाले, ओ संजीवनी लाने वाले।
जो जो बुला रहे हैं बालाजी महाराज को, बालाजी महाराज कोई ऐसे वैसे देव नहीं है। या आप भी जानते हैं, आप भी जानते हैं, आप भी जानते हैं, यहां बैठे एक एक भक्त ये जानते हैं, ये वो देव हैं जिनका रूप अनोखा, जिनका स्वरूप अनोखा, कंचन वरन विराज सुवैसा, कानन कुंडल कुंचित कैसा, हाथ वज्र और ध्वजा विराजे, कांधे मोज।
जनेऊ साजे।
जो बुला रहे हैं दोनों हाथ उठा के पूरे पूरे समर्पण भाव से, आजा आजा हनुमान, आजा वीर हनुमान।
ओ आजा आजा हनुमान, आजा वीर हनुमान, आजा आजा हनुमान, आजा वीर हनुमान, आजा आजा।
ओ आजा आजा। क्या करोगे इन हाथों का, क्या करोगे? उठा लो, क्या करोगे इन हाथों का? आजा आजा हनुमान, आजा वीर हनुमान।
ओ आजा आजा हनुमान, आजा वीर हनुमान, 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 आजा आजा हनुमान, आजा वीर हनुमान।
ओ आजा आजा। जय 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 हनुमान गोसाई, कृपा करो गुरुदेव की नागी। हो हो Ram Siya Ram Siya Ram,
Ram Siya Ram Siya Ram, Ram Siya Ram, ओ राम सिया राम सिया राम,
हो राम सिया राम Siya Ram, हो जय जय राम जय जय राम जय जय राम सीता राम।
जय जय राम जय जय राम जय जय राम सीता राम,
जो जो चाहते हैं कलयुग में राम राज्य आए और वो केसरिया लहराता जाए, एक हाथ उठा के ये मुट्ठी बंद करके जो चाहते हैं, हो Ram Siya Ram Siya Ram,
ओ राम सिया राम सिया राम, राम सिया राम सिया राम, ओ राम सिया राम सिया राम, सिया राम सिया राम,
और और राम सिया। पता अभी अभी मैंने देखा,
ओ राम सिया राम सिया राम, ओ राम सिया राम सिया राम,
सुनो, अभी कुछ लोग तो मगन होके हो जय जय राम जय जय राम जय जय राम सीता राम जय।
जय राम जय जय राम जय जय राम सीता राम,
अब मगन है, लेकिन कुछ वो विदेशी कल्चर में खोए हैं। कौन सा? वो हाय हाय, जो हमारे यूपी में कहते हैं हाय हाय करवा दे, पॉकेट से हाथ निकाला हेलो, लेकिन वो हमारा कल्चर नहीं है। हमारा कल्चर ये है, हो Ram Siya Ram Siya Ram.
ओ राम सिया राम सिया राम।
और हरियाणा का तो बच्चा बच्चा कहता है राम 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 राम। कलयुग में राम राज्य लाना है तो बोलना। अब कुछ सोच रहे होंगे कलयुग में राम राज्य कैसे आएगा? बड़े भाई कुछ लोग सोच रहे होंगे कलयुग में राम राज्य कैसे आएगा? आप चाहो तो कल से आ सकता है, आप चाहो तो अभी से आ सकता है। कैसे? जिस दिन हिंदुस्तान के किसी भी कोने में एक भी वृद्धाश्रम नहीं होगा। जिस दिन आपके अपने माता पिता बुजुर्ग आपके घर में बैठे अपने पोते पोतियों के साथ में खेल रहे होंगे, उसी दिन से राम राज्य की शुरुआत हो जाएगी। आप चाहो तो आप कर सकते हो। कौन कौन करना चाहता है? हो Ram Siya Ram
Ram Siya Ram, हो Ram Siya Ram Siya Ram, हो Ram Siya Ram Siya Ram, हो Ram Siya Ram Siya Ram,
जय जय राम जय जय राम जय जय राम सीता राम,
जय जय राम जय जय राम जय जय राम सीता राम।
बोलिए अयोध्यापति श्री रामचंद्र महाराज की।